हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इस वीडियो में मैं काफ़ी इन्फॉर्मेटिव अपडेट आपको देने वाला हूं जो होने वाली है कंप्यूटर से रिलेटेड है और जो ई मित्र की शॉप चलाते हैं उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण अपडेट रहने वाली है। जैसा कि मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप जैसे मोर्फो या फिर मंत्रा वगैरह फिंगरप्रिंट यूज़ करते हो, बायोमेट्रिक वगैरह मशीन यूज़ करते हो, तो उनके लिए ये वीडियो होने वाला है। उसमें कई बार होता है कि आप सिस्टम फॉर्मेट कर देते हो या फिर आप रीइंस्टॉल करते हो अपने मोर्फो या मंत्रा को, तो एक एरर आपको देखने को मिलता है। जैसा कि अभी आपको डिस्प्ले पे एरर देखने को मिल जाएगा अभी थोड़ी देर में, तो वो एरर आपको देखने को मिलता है, उसको कैसे रिजोल्व करना है दो सेकंड के अंदर, वो सारी चीजें मैं आपको बताने वाला हूँ। ये देखिए, तो यहाँ पे एक एरर आ चुका है, मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे और लिखा हुआ आ रहा है डिवाइस Registration failed. तो कैसे आप रिजोल्व कर सकते हो दो सेकंड के अंदर, तो सारा रिजोल्व करना मैं आपको बताऊंगा। तो कैसे रिजोल्व करना है वो सारी बात कर लेते हैं। तो इसमें दो तीन स्टेप है वो आपको फॉलो करनी है। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ दोस्तों Like Share कीजिए, comment कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल को subscribe कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना ना भूलें ताकि ऐसे ही अपडेट से आप जुड़े रहें। तो अब चलिए फर्स्ट स्टेप की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको चेक करना है आपका टाइम और डेट, ठीक है। तो वो कैसे चेक करना है, कैसे उसको सही करना है, वो भी बात कर लेते हैं। विंडोज़ 11 है तो विंडोज़ 11 पे मैं आपको बताने वाला हूँ, या विंडोज़ 10 का तरीका भी सेम रहने वाला है। तो यहाँ पे राइट क्लिक करना है टाइम के ऊपर और यहाँ पे लिखा हुआ है एडजस्ट डेट एंड टाइम, ठीक है। तो इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे राइट क्लिक करोगे तो फर्स्ट ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये जो जोन आ रहा है टाइम जोन, ये आपको सेट कर लेना है। जैसा कि आप विंडोज वगैरह डालते हो तो उसमें ये टाइम जोन गलत आता है या फिर दूसरी कंट्री का यहाँ पे आता है। तो दूसरी कंट्री का यहाँ पे होगा तो आपका जो मोर्फो या मंत्रा जो भी है वो आपको डिस्टर्ब करेगा या फिर उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिलेगी। तो उस प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए ये टाइम एंड डेट आपको सेट करना होगा। कैसे सेट करना है वो भी बात कर लेते हैं। जैसे ही आप इस पर टाइम जोन पे क्लिक करोगे यहाँ पे इस वाले सेक्शन में, तो यहाँ पे क्लिक करते ही सारे टाइम जोन यहाँ पे ओपन हो जाएंगे पूरी ऑल ऑफ वर्ल्ड के, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जाना है 5:30 पे। तो 5:30 जैसे यहाँ पे 1 लिखा हुआ है, यहाँ पे 5:30 आएगा, वहां पे आपको लेके चले जाना है। तो 5:30 पे देखिए यहाँ पे अपना आ चुका है चेन्नई, कोलकाता, मुंबई, न्यू दिल्ली, ठीक है। तो यहाँ पे आ चुका है 5:30 पे, तो 5:30 पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप 5:30 पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे ये ऑटो एडजस्ट हो जाएगा और यहाँ पे 5:30 करते ही यहाँ पे इंडिया का टाइम आपके पास शो होने लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो टाइम चेंज हो चुका है, पहले कुछ और आ रहा था, अभी कुछ और आ रहा है जो इंडिया में टाइम है उस हिसाब से यहाँ पे आ रहा है। ओके, तो अब फर्स्ट स्टेप आपकी कंप्लीट हो चुकी है। अब आपको सेकंड स्टेप पे जाना है। तो विंडो वाला बटन आपको प्रेस करना है और यहाँ पे सर्विसेज आपको टाइप कर देना है।
जैसे ही आप एस ई आर करोगे तो यहाँ सर्विसेज का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में क्या होगा, यहाँ पे देखिए ये सर्विसेज ओपन हो चुकी है, सारी सर्विसेज जितनी भी है कंप्यूटर में रन हो रही है वो सारी सर्विसेज यहाँ पे रन हो चुकी है। अब यहाँ पे किसी भी सर्विस पे क्लिक करके और यहाँ पे एम आपको प्रेस करना है। जैसे ही आप एम प्रेस करोगे तो यहाँ मोर्फो की सेटिंग आपको देखने को मिलेगी। मैं नीचे करता हूँ तो यहाँ पे मोर्फो की सेटिंग आपको देखने को मिल जाएगी। तो मैं आपको हाईलाइट कर देता हूँ। तो यहाँ पे एक यूएसबी की है और एक आरडी सर्विस की है। तो आरडी सर्विस का जो एरर देखने को मिल रहा है तो आपको आरडी सर्विस पे क्लिक करना है और यहाँ से सिंपली रीस्टार्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सर्विस को रीस्टार्ट करते हो तो आई होप हाँ 99% आपकी जो सर्विसेज है वो चालू हो जाएगी और जो एरर आ रहा था फेल का वो एरर भी रिजोल्व हो जाएगा। अभी चेक कर लेते हैं, आपके सामने है ऑन स्क्रीन में आपको बताने वाला हूँ, कोई कटिंग वटिंग नहीं है इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अभी भी फेल का ऑप्शन आ रहा है। तो चलिए अब मैं यहाँ पे नेट कनेक्ट करता हूँ। नेट यहाँ पे कनेक्ट नहीं है, नेट कनेक्ट कर लिया है। ओके तो गाइस जैसा कि आपने देखा मैंने कुछ भी नहीं किया, नेट यहाँ पे कनेक्ट किया, डेट एंड टाइम दोबारा देखा और यहाँ पे दोबारा इसको रीस्टार्ट किया, देन यहाँ पे सक्सेसफुली आ चुका है। तो सक्सेसफुली आप देख सकते हो सक्सेसफुली हो चुका है। अब जैसे ही आप अपने मोर्फो को वर्क कराओगे या फिर S S O I D open करोगे या फिर जो भी आपको मोर्फो या फिर आपकी जो बायोमेट्रिक मशीन है उससे काम कराना है वो करा सकते हो, सक्सेसफुली आपका हो जाएगा। कई होते हैं कि रीस्टार्ट पे रीस्टार्ट सिस्टम को करते रहते हैं तो भी वो रिजोल्व नहीं होती है। तो सबसे मेन चीज मैंने आपको मेन फर्स्ट पॉइंट बता दिया है, यही यहाँ पे होने वाला है। इसी तरीके से रिजोल्व होती है और इसका कोई भी दूसरा मेथड नहीं होने वाला, ठीक है। तो सबसे पहले आपको डेट एंड टाइम सेट करना है और इसकी सर्विसेज को रीस्टार्ट करना है, लेकिन आपको नेट कनेक्ट करना है क्योंकि नेट से ही ये सारा सब कुछ होता है। नेट कनेक्ट करके रखना है और बाकी देन जो चीजें मैं आपको अप्लाई करने के लिए बोला वो अप्लाई कर देना है। आई होप आपको ये वीडियो काफी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज दोस्तों लाइक से जरूर कीजिए, कमेंट कीजिए और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। थैंक यू दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।